Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में देखेंगे साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज के प्रश्न। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं साधारण ब्याज के प्रश्न, उसके बाद में देख लेंगे चक्रवृद्धि ब्याज। तो साधारण ब्याज का जो प्रश्न दे रखा है स्क्रीन पर यह है, एक निश्चित धनराशि पर 12% की दर से 6 वर्ष तथा 12 वर्ष में अर्जित साधारण ब्याज का अनुपात कितना है। साधारण ब्याज का फॉर्मूला आपको पता है, प्रिंसिपल पी आर टी बटे सौ होता है, आर कितना है 12%, पी आर टी टाइम कितना दे रखा है छह का, छह वर्ष का टाइम है, बट्टे सौ, ठीक है, बराबर। प्रिंसिपल रेट दे रखा है बारह का और समय भी दे रखा है यहाँ पे बारह का, बट्टे में कितना सौ, सौ से सौ कैंसिल हो जाएगा, बारह से बारह कैंसिल, छह दूने का बारह, इधर क्या आ गया प्रिंसिपल, इधर क्या आ गया खत्म, नहीं पी से पी कट गया, इधर हमने कटाया छह कम छह, छह दूने का बारह, तो एक अनुपात दो आ गया, ठीक है, एक अनुपात दो। पहला ऑप्शन बिल्कुल सही। बताइए साधारण ब्याज का ये जो प्रश्न था कोई मुश्किल था? मुश्किल तो उनके लिए था जो अभी अभी नया नया तैयारी करना चालू किए। हमने सीधा सीधा जो साधारण ब्याज का फॉर्मूला होता है पी आर टी बट्टे सौ वो लगा दिया, प्रिंसिपल रेट और टाइम छह वर्ष का बट्टे सौ, प्रिंसिपल रेट बारह का, टाइम है बारह वर्ष का, सौ से सौ कट गया, बारह से बारह कट गया, छह एक कम छह कट गया, छह दूने का बारह, पी से पी कट गया, तो एक अनुपात दो ही तो बचा। क्लियर है? चलिए अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, पचास रुपए का छह महीनों में प्रत्येक महीने के लिए दस परसेंट की दर से साधारण ब्याज ज्ञात करो। प्रत्येक महीने के लिए ज्ञात करने के लिए बोला उसने, ठीक है। पचास रुपए हैं, बात है छह महीने की, ठीक है, बात छह महीने की है। अब देखिए दस परसेंट की दर से रुपया कितना हो रहा है, पचास रुपया, ठीक है, तो एक परसेंट से कितना रुपया हो जाएगा, पांच रुपया, तो छह परसेंट से कितना रुपया हो जाएगा, तीस रुपया हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, कितना हो जाएगा, तीस रुपया। प्रश्न खत्म, प्रश्न खत्म। प्रिंसिपल आपका पचास रुपया, ठीक है, रेट आपका दस परसेंट का, टाइम छह महीने का, बट्टे सौ, ठीक है, कटा दो भाई, दो जीरो से दो जीरो कट गए, पांच एक कम पांच, पांच छक्के तीस, यहां भी तीस आ रहा था, यहां भी तीस आ गया और यहां भी तीस दे रखा है, ये आपका आंसर आ गया। क्लियर है सभी को? अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, साधारण ब्याज की एक निश्चित दर पर आठ हजार रुपए तीन वर्ष में नौ सौ छप्पन रुपए हो जाते हैं। आठ हजार रुपए तीन वर्ष में नौ सौ छप्पन रुपये, आठ आठ हजार नहीं आठ सौ रुपये हैं दोस्तों, आठ सौ, गलती से आठ हजार लिख गया, आठ सौ रुपये नौ सौ छप्पन रुपये हो गए। कितने समय में हो गए ये? तीन वर्ष में हो गए। अब आठ सौ से नौ सौ छप्पन होने पर ब्याज हमको मिल रहा है एक सौ छप्पन रुपये का, सीधा सीधा नजर आ रहा है। चलिए अब यहाँ पे ब्याज भी है, मूलधन भी है, सब कुछ है, समय भी है, तो प्रिंसिपल निकालना आसान है या कि नहीं? रेट निकालना आसान, रेट नहीं दे रखा है ना, तो रेट निकालना आसान है। प्रिंसिपल भाई आपके पास यहाँ पे अब कोई दिक्कत तो होगी नहीं, रेट निकाल रेट निकालना आपके लिए आसान हो गया। देखिए कैसे निकालेंगे, आपके पास ब्याज कितना है, एक सौ छप्पन का है, ठीक है, गुने सौ कर दो, बटे में कितना आ जाएगा, मूलधन ले लो आठ सौ, तीन वर्ष का टाइम है, तीन से डिवाइड कर दो, कर देंगे आप, दो जीरो से सीधा सीधा दो जीरो कट जाएगा, ये कट गया। चलिए तीन से इसको कटाऊं या फिर आठ से इसको कटा के देखता हूं। तीन से कटाऊंगा सीधा सीधा कट जाएगा, तीन पंजे पंद्रह, तीन दूने का छह, बावन बार में गया, ठीक है, गया बावन बार में। अब इसे मैं कटाता हूं, चार से कटाऊंगा, चार एक कम चार, चार चार त्रिक का बारह और चार दूने का आठ, तो ये आया तेरह के बटे में दो। अब दो से इसमें डिवाइड कर दूंगा तेरह में, तो छह दशमलव पांच आएगा कि नहीं आएगा? यहाँ पे आ गया छह दशमलव पांच। अब बाद में तो चलिए आगे, बाद में तो चलिए, इसी अवधि में यही मूलधन, मूलधन कितना था, आठ सौ था, इसी अवधि में यानी कि उसी समय में एक हजार बावन हो गया, एक हजार बावन कितने समय में, उसी अवधि में यानी कि तीन वर्ष में एक हजार बावन हो गया। आठ सौ से एक हजार बावन हो गया तो कितना ब्याज मिला, दो सौ बावन मिला, ठीक है, दो सौ बावन मिला। यहां ब्याज एक सौ छप्पन मिल रहा था, यहां दो सौ बावन निकाल लो, यहां दो सौ बावन का ब्याज है गुने सौ बटे में आठ सौ गुने समय कितना हमारा तीन वर्ष का, दो जीरो से पहले की तरह दो जीरो ये कट जाएंगे, ठीक है, तीन से इसको कटा के देखूंगा, तीन अट्ठे चौबीस, एक बचेगा बारह, तीन चौके बारह, ठीक है। चलिए चार से कटा दूंगा, चार दूने का आठ, चार एक कम चार, चार दूने का आठ, तो ये इक्कीस के बटे में हो गया दो, दो से कटाऊं इसको कितनी बार में जा रहा है, दो से इसको कटाऊंगा, ये जाएगा साढ़े दस बार में, ठीक है। यहां देखिए साढ़े छह, यहां देखिए साढ़े दस, साढ़े छह से साढ़े दस कितना अधिक है, आप बोलेंगे चार परसेंट अधिक है। हमसे पूछा क्या था कि ब्याज की दर में वृद्धि का प्रतिशत क्या है, वृद्धि का परसेंट है चार परसेंट, यानी कि बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है आपका। आसानी से समझ में आ रही है बात। चलिए अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक औरत प्रत्येक वर्ष के प्रारंभ पर चार हजार रुपए प्रति वर्ष पांच परसेंट के चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर निवेश करती है, वह दूसरे वर्ष के अंत में कितने रुपए निवेश करेगी? उसने निवेश किए चार हजार रुपए, ठीक है, चार हजार रुपए निवेश किए हैं उसने, आसानी से करना है, ठीक है, चार हजार रुपए उसने निवेश किए पांच परसेंट के चक्रवृद्धि ब्याज, जो प्रॉफिट मिलेगा पांच का, और जो भी हम जमा कर रहे हैं मूलधन वो अपने आप में सौ परसेंट है, उस पर हमें पांच परसेंट का बेनिफिट मिलेगा, यानी कि एक सौ पांच परसेंट मिलेगा, और परसेंट का मतलब क्या, बटे में सौ, ठीक है। फिर दूसरे वर्ष में कितना, वही पांच परसेंट का फिर से प्रॉफिट मिलेगा, तो एक सौ पांच बटे में सौ, क्लियर है, कटा लेंगे। चलिए मैं इसे कटाऊंगा, पांच से इसको कटाऊंगा इक्कीस बार में, और पांच से इसको कटाऊंगा बीस बार में, पांच से इसको कटाऊंगा इक्कीस बार में, और पांच से इसको कटाऊंगा तो ये बीस बार में कट जाएगा। ठीक है, कट जाएगा। दो जीरो से आपके ये दो जीरो कट जाएंगे, दो दूने का कितना हो गया ये चार। ठीक है, दो दूने का चार हो गया। अब चार से कटा दूंगा मैं चालीस को दस बार में। अब इनका तीनों का गुना रह गया है, गुना ही तो रह गया। इक्कीस का गुना इक्कीस से करूंगा तो चार सौ इकतालीस, चार सौ इकतालीस का गुना एक से कर दूं तो चार सौ इकतालीस ही रहेगा, एक जीरो आ जाएगा बस लास्ट में। ये आ गया चौवालीस सौ दस, चौवालीस सौ दस यानी कि बी ऑप्शन। तो दूसरे वर्ष के अंत में कितने रुपए निवेश करेगी, चार हजार चार सौ दस रुपए निवेश करेगी, चार हजार चार सौ दस। ये आपका सही जवाब हो गया। चलिए अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, कोई धनराशि आठ परसेंट प्रतिवार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज पर जमा की जाती है, यदि पहले वर्ष का ब्याज बहत्तर हो तो दूसरे वर्ष का ब्याज ज्ञात करो। पहले वर्ष में आठ परसेंट की दर है और ब्याज मिल रहा है हमको बहत्तर रुपया। पहले वर्ष में, पहले वर्ष में मिल रहा है बहत्तर वर्ष, तो दूसरे वर्ष में क्या मिलेगा ये पूछा जा रहा है। तो दूसरे वर्ष में क्या है, बहत्तर तो मिलेगा ही मिलेगा भाई, हमारी चक्रवृद्धि ब्याज की बात है, पहले वर्ष में बहत्तर मिला, दूसरे में भी बहत्तर मिलेगा, लेकिन इस बहत्तर पे जो ब्याज मिलेगा, ब्याज के ऊपर जो ब्याज मिलता है लगता है वो मिलेगा। ठीक है, तो इस बहत्तर पे जो ब्याज लगेगा, ब्याज क्या लगेगा, आठ परसेंट की दर है तो उसी का लगेगा, आठ परसेंट की दर से, आठ परसेंट, परसेंट का मतलब बटे में सौ। ठीक है, आठ दूने का सोलह का छह, कैरी का वन, आठ सत्ते छप्पन, कैरी का वन जोड़ दो सत्तावन, मतलब पांच सौ छिहत्तर में क्या करना है आपको सौ से डिवाइड, दो जीरो है तो दो संख्या बाद दशमलव लग जाएगा, इसका मतलब पांच दशमलव सात छह आ गया। ठीक है, इतना हमको और मिलेगा, बहत्तर तो मिलेगा ही मिलेगा, बहत्तर में जोड़ देंगे इतना, यानी कि पांच दशमलव सात छह इतना हमको और मिलेगा। तो बहत्तर में पांच जोड़ो कितना हो जाएगा भैया, सतहत्तर दशमलव सात छह, सतहत्तर दशमलव सात छह, सतहत्तर दशमलव सात छह, ये सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। उम्मीद करूंगा सभी प्रश्न आपको बहुत आसानी से समझ में आ गए हैं। बहुत बहुत thank you, धन्यवाद।